नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अतुल और ये है फायर वोल्ट निंजा टोक स्मार्ट वोच जो हाली में लॉंच हुए है फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है 1599 में हाला कि इसके प्राइस कम ज्यादा हो सकती है लेकिन अगर आपके स्मार्ट वोच 1799 या उसकेंडेर मिलती ह तो अच्छी डिल है ये है एक कॉलिंग स्मार्ट वोच और इसमें है 1.39 इंच का राउंड डिस्प्ले 60 हर्ट रिफ्रेश रेट के साथ इसके लावा इसमें है हार्ट रेट एन SPO2 सेंसर 123 वर्काट मोड वोईस असिस्टन्ट स्मार्ट नोटिपिकेशन म्यूजिक एन कैम परा कंट्रोल और ये है IP67 वाटर इंडस्ट रेसिस्टन्ट मतलब कि आप इसे पानी में एक मिटर घहरे तक आदे गंटे के लिउस कर पाऊगे जो स्मार्ट वोच चे दिखने में काफी बढ़िया है उपर में आपको मिलता है करो गलास और ये है मिटल बोडी जिंक इस स्पिकर और ये है माइक शिलीकॉन के श्याप से 20mm के जिने आप रिमूवी कर सकते हैं रिमूव करने के लिए आपको इस पीन को नीचे के और खिछना है और इसे बाहर करना है insert करने के लिए आपको नीचे के hole में पिन को align करना है उपर ओली पिन को नीचे खिचना है और hole में align करना है इस तरीके से उपर में है metallic buckle और दो straps holder बात करते हैं battery और charging की तो आपको इस तरीके से attach करके इसे charge करना है आप charging करने के लिए 5W या 10W का charging adapter यूज़ कर सकते हो जितना slow charger आप यूज़ करोगे उतना बेतर होता है smartwatch की battery life के लिए long run में या आप अपने PCI laptop में जो USB पोड़ता है उससे भी charging कर सकते हो इसे full charge करने के लिए आपको लगेंगे 2 hour आपको मिलेगा 7 days का battery backup लेकिन अगर आप calling का उसकरोगे तो आपको मिलेगा 2 days का battery backup इस smartwatch को first time उसकरने से पहले आपको इसे full charge करना है ताकि आपको first time से ही अच्छा battery backup मिले तो मैंने इसे full charge कर लिया है मैं करूँगा इसे switch on तो आपको बड़न पे long press करना है तो smartwatch हो चुकिए switch on अब हम करेंगे इसकी pairing अपने smartphone के साथ इस smartwatch को अपने phone के साथ pair करने के लिए आपको अपने phone में play store में जाकर इसे आपको download करना जिसका नाम है दाफिट इसे आपको download कीजिए आपको इसे करना है open आपको अपना gender choose करना है male female इसके बाद आपकी birthday set कीजिए day month और year इसके बाद आपकी height cm में आपका weight kg में set कीजिए फिर कीजिए tick पे tap allow कीजिए उपर में लिखा होगा to add आपको इस पे tap करना है while using दे आप पे tap कीजिए allow कीजिए फिर से allow कीजिए इसके बाद आपको इहाँ पे weight करना है यहाँ आपे show करेगा firebolt 100 आपको इस पे tap करना है फिर आपको जना है device के tap में उपर में अगर show करेगा battery level मतलब की समझ जना कि आपकी watch आपके phone के साथ pair हो चुकी है इसके बाद आपको मिलेगा pairing करने के लिए एक pop up अगर नहीं मिला तो आपको जना है अपने phone के bt settings में bp long tap कीजिए और यहाँ पे आपको available devices में show करेगा firewall 100 यह रहा आपको इस पे tap करना है pair पे tap कीजिए इसके बाद आपकी watch में call का feature ओन हो जाएगा मतलब की अब आप अपनी watch में भी call को रिस्यू कर पाओगे तो यहाँ पे इस तरीके से show होगा connected for calls and audio सबसे पहले है watch face को change करने का option तो आप यहाँ पे one tap में watch face को change कर सकते हो इस तरीके से बस आपको यहाँ पे tap करना है watch face change हो जाएगे आपकी watch में इस तरीके से अगर आपको download करना है watch face को तो last में होगा face gallery आपको इस पे tap करना है यहाँ पे आपको मिलते है 250 plus watch faces अगर आपको किसी भी watch face को download करना हुआ तो आपको इस पे tap करना है मुझे एक ऐसा watch face download करना है जिसमें battery level भी show करें तो यह रहे है वो watch face जिसमें battery level show किया जाता है तो मैं इस पे tap करके से करूँगा download तो इस तरीके से आप किसी भी watch face को download करके apply कर सकते हो जो watch face है apply हो चुका है आप देख सकते हो अगर आपको अपनी खुद की photo set करने हुई तो यहाँ पे है watch face number 2 यहाँ पर यहाँ खाऊगा edit उस पे tap किजिए तो आप इन photos को भी use कर सकते हो background के लिए अगर आपको use करनी है आपकी खुद की photo तो यहाँ पे last में मिलेगा choose from album का option plus के sign पे tap किजिए gallery को open कीजिए जिस photo का आपको set करना है watch face पे आपको इस photo पे tap करना है आप इसे zoom in zoom out कर सकते हो left right उपर नीचे भी कर सकते हो फिर आपको करना है tick पे tap time जो है उपर में शो करेगा अगर आप चाहते हो time नीचे शो करे तो यहाँ पे है time position क्या आप कीजिए और मैं करूंगा below time जो है नीचे शो करेगा इसके लावा time के उपर और time के नीचे आपको क्या शो करने में चाहते हो time के उपर शो करे steps और time के नीचे शो करे date इस तो इस तरीके से आप अपने किसी भी फोटो को set कर सकते वाचपेस पे, जो फोटो है set हो चुकी है, आप देख सकते हो, आप अपनी वाचपेस में एक साथ 10 वाचपेस को place कर सकते हो, उसमें से 8 वाचपेस fix होते हैं, आप उन्हें change नहीं कर सकते, जो वाचपेस नमबर 2 है औ अब इनमें से आपको कौन-कौन से आपस की notification रिस्यू करनी है, आपकी वाच में आपको इन्हें आपस को इस तरीके से on करना है, enable tab कीजिए, dafit को on कीजिए, allow कीजिए, back जाइए, तो मैंने on किया है WhatsApp, Instagram, Twitter और last वाला है others, अगर आप others को on करोगे, तो आपकी phone में जो भी भी call आता है, तो किस तरीके से शुकरेगा आपकी वाच में, तो इस तरीके से आपको मिलेगा call का alert, contact का नाम में नंबर शुकरेगा, आपकी वाच में बजीगी ringtone, और आपकी वाच करेगी vibrate, आपको हैपे मिलेंगे दो option, call को cut करने का और इसे accept करने का, जो ringtone बज रही है आप उसे mute नहीं कर सकते, आपको अगर accept करना हो तो accept किजिए, तो आपको हैपे मिलेंगे 4 options, यह है call के volume को adjust करने का, इसके बाद है call को transfer करने का, जो call है अब चल रहा है आपकी watch में, अगर आप चाहते हो call transfer हो जाए आपकी phone में, तो आपको इस पर tap करना है, अब जो call है जा माइक को mute कर दिया, तो सामने ओले को आपकी आवज नहीं जाएगी, और यह है call को cut करने का option, माल लेते हैं आप किसी meeting में हो, या इसे जगब में हो, जहापे आप नहीं चाहते हैं कि आपकी watch में ringtone बजे, तो आपको अपनी watch में call के feature को off करना पड़ेगा, तो आपको जना ह अपने phone के bt settings में bp long tap कीजिए, और यहां पर होगा fire volt 100, आपको इस पर tap करना है, अब अगर कोई भी call आएगा, तो आपकी watch में ringtone नहीं बजेगी, आपकी watch में होगा call vibration, और अब आप अपनी watch में call को return कर पाओगे, तो इस तरीके से आपको मिलेगा call का preview, अगर आप calling के feature क off करोगे तो, contact का नाम में number शुकरेगा, आपकी watch में होगा call vibration, यहां पर आपको लेंगे दो option, call को cut करने का, और इस call के preview को यहां से remove करने का, अब देखते हैं, अगर आपको कोई भी SMS आता है, तो किस तरीके से शुकरेगा आपकी watch में, तो SMS आ चुका है, watch में भी आ चुका SMS लेकिन watch का display ओन होता नहीं है, watch करती है, केवल vibrate, तो आपको display कोन करना पड़ेगा, और यह है, वो SMS, contact का नाम में number शुकरेगा, हिंदी phone partially support करते हैं, लेकिन emoji support नहीं करते हैं, और आप SMS के लिए 4-5 line read कर पाओगे, इस तरीके से, और अगर आपने SMS को देखना मिस कर दिया तो आपको homepage पर करना है, swipe up, और यह है आपके message, आपको जिसे open करना है, उस पर, क्या आप करके, उसे आप read कर सकते हो, इस तरीके से, अब देखते हैं, अगर आपको कोई भी WhatsApp message आता है, तो किस तरीके से चुकरेगा, तो WhatsApp आ चुका है, watch में भी आ चुका है, लेकिन display on होता नहीं है, watch करती है, तो आपको display कोन करना पड़ेगा, और यह है WhatsApp message, उसका icon, contact का नामे नंबर, और यह है वो message, यहाँ पे भी 4 से 5 लेना परिट कर पाओगे, अगर आपको सब भी को एक साथ करना वाक डिलीट, तो नीचे आपको मिलेगा, clear all का option, सब भी को एक साथ clear करने के लिए, आगे है alarm, तो आप अपनी watch में एक साथ 3 alarm को add कर पाओगे, आपको time पर tap करना है, time को set करने के लिए hour, minute इस तरह के set कीजिए, कौन से दिन को आपको alarm को play करना है, उन दिन को choose कीजिए, और कीजिए save, जो भी alarm आप add करोगे, आप उन्हें देख पाओगे, अपनी watch मे और जब भी alarm का time आएगा, तब आपको मिलेगा, alarm का reminder आपकी watch में, vibration के साथ, आगे है shutter, तो आप tap करोगे, आपको भरना है, while using the app, आपके phone में open होगा camera, और यहाँ पे open होगा shutter button, तो आप tap करोगे, तो आपके phone में capture होगी photo, 30 second के बार, तो आप tap करके, या shake करके, photo capture कर सकते ह आपके phone में, जो भी photo आप capture करोगे, इस तरीके से, यहाँ पे उन्हें देख पाऊगे, यहाँ से camera को गर पाऊगे rotate, और यह है flash को अनुप करने का option, आगे है favorite context, तो आप अपनी वाश में एक साथ 8 context को save गर के रख सकते हो, आपको इस पे tap करना है, add पे tap कीजिए, जिस किस को कर लिया है, select फिर आपको करना है, then पे tap, जिस order में यह context है, आप पे show कर रहे है, से हम उसी order में, आपकी वाश में भी show करेंगे, इन्हें उपर निचे करने के लिए, आपको इन में से किसी को भी remove करना हुआ, तो आपको करना है swipe, और minus पे tap करना है, जो contact होगा, हो या हैश हो अगर एसा कोई नंबर होता है तो आपके context आपकी watch में save नहीं होंगे तो context हो चुके sync आपको जना है back आगे है others मतलब की settings इसमें सबसे पहले है find device तो इस feature के जरी आप अपनी watch को ढूंड सकते हो मानलो आपने अपनी watch को कही पर रख दिया है आपको मिलने रही है तो ऐसे में अगर आप इस प्रिट्याप करोगे तो आपकी watch में होंगी तीन चीजे display on हो जाएगा आपकी watch करेगी vibrant और आपकी watch में बज़ेगा tone हाला कि यह feature तभी काम करेगा जब आपकी watch आपके phone के साथ connected होगी आप अपनी watch में time को set नहीं कर सकते है जो time आपके phone में show कर रहा है same way time आपकी watch में भी show करेगा हाला कि आप जो time format है उसे change कर सकते हो तो यहाँ पे है 12 hour time ट्याप कीजिए आपको जिस time format में time को show करना है आपकी watch में आपको उस format पे selection करना है और करना है done unit system और language आपको change नहीं करनी है इने रखना है same as it is आगे है D&D तो D&D को use करने के लिए आप को यहाँ पे time set करना पड़ेगा start time in time जो time आप set करोगे उस time के दुरान D&D काम करेगा D&D काम करेगा मतलब कि आपकी watch में कोई भी message या call नहीं आएंगे इसके लवा आपकी watch में कोई भी sound या vibration प्लेन ही होगा यह है reminders to move मतलब की sedentary reminder तो अगर आपने इसे own किया तो अगर आप एक घंटे के लिए बिना किसी activity के ऐसे ही बेठे होग आइडली एक घंटे के दोरा ना आप चले ना पूठे तो आपको हर घंटे आएगा एक alert आपकी watch में कि अब आपको चलना चाहिए उठना चाहिए फिर है continuous hard rate detection मतलब की आपकी watch में hard rate को automatic measure करने का option तो अगर आप चाहते हो आपकी watch में automatic measure हो heart rate तो आपको यहाँ पे करना है timer को set माल लेते minutes it किया है 20 minute मतलब की मेरी watch में अब हर 20 minute के बाद heart rate automatic measure होता रहेगा अब जितना timer यहाँ पे कम रोखोगे उतनी बैटरी जदा use होगी आपकी watch में तो अगर आपको battery को save करना है तो इसे रखिए 30 पे अगर आपको और जदा बैटरी से होगरनी है तो इसे close कीजिए off कीजिए मतलब कि आपकी watch में heart rate automatic measure नहीं होगा लेकिन आप जब चाहत अब अपनी watch में manually heart rate को measure कर सकते हो बड़ी आसनी से आगे है control phone music तो अगर आप चाहते हो आपके phone में जो भी music है उसे control करना आपके watch के जरीए तो आपको इसे on करना है यह है battery saving तो अगर आपको अपनी watch में battery को save करना है तो आपको इसे use करना है अगर आप इसे on करोगे तो आपकी watch में होंगी charge जिए calling का feature off हो जाएगा आपकी watch में brightness सबसे कम level पे sit हो जाएगी vibration off हो जाएगा और rest to wake का feature भी काम नहीं करेगा यह है auto lock मतलब की screen time out तो यहाँ पे sit किया गया है 5 seconds इसका मतलब क्यों होता है डिस्प्लेयों को अगर मैं on करूंगा तो अब यह 5 seconds के लिए on रहेगा उसके बाद अपने आप off हो जाएगा तो अगर आप इस timer को increase करना चाहते हो तो यहाँ पे है maximum 30 seconds लेकिन अगर आपको battery backup अच्छा चाहिए तो आप maximum set करिए 10 या 15 seconds में करूंगा 15 seconds के लिए यह है reset करने का option तो अगर आप चाहते हो आपकी watch में जो भी data है उससे clear करना erase करना तो आपको करना है reset यह है quick view मतलब की erase to wake का feature तो अगर आपने इसे on किया हुआ है तो इसका मतलब क्या होता है मान लेते हैं आपने अपनी watch को पेना हुआ है अब अगर आपको time को दिखना हुआ डिस्प्ले को on करना हुआ तो आपको अपनी कलाई को उपर की और rest करना ऐसे display होनो जाएगा आगे है drink water reminder तो आप पानी पिने का reminder भी set कर सकते हो अपनी watch में तो आपको इसे on करना है start time सबसे पहला reminder आपको कब चाहिए सुबब का time आपको यहापे set करना है में करूँगा 9 बजे का time कितनी बार आपको पानी पिने का reminder चाहिए तो मैं चाहता हूँ 6 बार ऐसा reminder और आपको हर कितने डाइम के बाद ऐसा रिमेंडर साहिए तुम्हें चाहता हूँ हर दो घंटे के बाद तुम्हें करूँगा 120 मिनट आगे है वेदर तो अगर आप चाहते हो आपकी वाच में आपके लोकेशन का वेदर शो करें तो आपको अपनी सिटी को आड़ करना है तो और यहां पे अपनी सिटी किन्स याजो डेस है उसे एंटर करना है और यह है अप्रेड मतलब की अप्डेट को चेक करने का ओपशन तो आप ट्याप करके यहां पे अप्डेट को चेक कर पाऊगे और अगर अविलेबल होगा तो यहां से आप हूसे डाउनलोड भी कर पिर यह है गोल मतलब की daily step goal आपको daily कितने step चलने है तो आप यहाँ से उसे change कर सकते हो अपने हिसाब से यह है background operation protection guide तो अगर आप चाहते हो आपकी watch आपके phone के साथ बार बार disconnect ना हो और आपकी watch में सभी notification टाइम पर मिलती रहे तो उसके लिए आपको करनी है आपके phone में हो सकता है लोग का icon आपको इसके ट्याप करना है इसके पाद आपको जाना है app info में बैटरी में और यहाँ पर आपको करना है पहले पर selection unrestricted यह है Google Fit तो अगर आप चाहते हो आपका दार फिट है आप में जो भी data है जैसे कि आपके steps, distance, kilo calorie energy, heart rate, sleep data, location यह सब कुछ आप Google Fit में देख पाओ तो आपको करना है connect फिर आप दोनों है आप में आपका activity और health data चेक कर पाओगे अब बात करते हैं home page की जहाँ पे आपको शो करेगा आपका आपका activity और vital data और आप इस data को refresh कर सकते हो आपको page पे करना है swipe down तो यह है आज के steps, distance, calorie energy और आपका active time इसके लवा यह है आपका sleep data अगर आप चाहते हो आपका sleep data record हो आपकी watch में तो आपको सोने के दुरान watch को पहने रखना है night time में और फिर आप यहाँ पे जान पाओगे कि आप कितने time के लिए सोए ह और आपके अलग-अलग sleep stages और उसका time इहाँ पे शो करेगा और आप अगर अपनी watch में कोई भी vital measure करोगे जैसे की heart rate और SP2 तो उसका data आपको यहाँ पे शो करेगा आप ट्याप करके उसे detail में चेक कर पाओगे इस तरीके से अगर आप कोई भी workout करोगे आपकी watch में तो उसक हम देखेंगे आपको watch को कैसे use करना है इस watch में आपको मिलती है एक button जिसके है तीन functions तो अगर आप home page पे आपने इस पे प्रेस किया तो आप display को on up कर सकते हो इस तरीके से अगर आप किसी भी menu में enter करते हो वहाँ से अगर आपको back जाना हुआ step by step तो आपको इस पे प्रेस क आपको tick पे ट्याप करना है switch up करने के लिए home page पे अगर आप swipe down करोगे तो आपको मिलेगा control center उपर में आपे शुकरेगा battery level date, day और अभी का weather सबसे पहला toggle है battery saver mode का जो हम देख चुके है अगर आप इसे on करोगे तो आपकी watch में होंगी शार्चिजे यह है theater mode अगर आप theater mode क आपको on करोगे तो brightness सबसे कम level पे sit हो जाएगी और आपकी watch में जो vibration है वो भी off हो जाएगा यह है flash light को on off करने का toggle इस तरीके से आप इसे on off कर सकते हो यह है vibration को on off करने का toggle तो अगर आप चाहते हो आपकी watch में कोई भी alert आए तो vibration हो आपकी watch में तो इसे on रखिए अगर आप चाहते हो आपकी watch में vibration ना हो तो इसे off किजिए यह brightness को adjust करने का slider तो आप यहां से इस तरीके से slide करके brightness को कर सकते हो adjust और यह है end में settings का option तो इसमें सबसे पिलने है stop watch तो आप यहां से stop watch को start कर सकते हो यह है alarm जो भी आपने alarm add कि आपके app में यहां पे show करेंगे और आप यहा file को आप change कर पाओगे अभी state की आगया है list view में तो जो main menu है आपको show करेगा इस तरीके से इससे कहते है list view अगर आपको इसे change करना है तो आप इसे करिए grid view में तो आप में menu show करेगा grid view में यह रहा grid view इसके बाद brightness तो आप यहां से भी adjust कर सकते हो यह है phone का option मतलब की calling का feature तो अगर आप करोगे call reset तो आपकी watch में होंगी तीन चीजह है calling का feature off हो जाएगा सारे जो context आपने से होगी है वो सभी context हो जाएंगे delete और आपकी जो call history है recent calls वो भी हो जाएंगे delete vibration को आप यहां से भी on up कर सकते हो यह है theater mode आप यहां से भी इसे on up कर सकते हो यह है reset करने का option इस watch अबोट में जाकर अगर आप यहां पर लगातार पाज बाड़ ड्याप करोगे तो यहां पर आप speaker को test कर सकते हो अपनी watch में और यहां से mic को test कर सकते हो इस पर ड्याप करके अगर दोनों ठीक से आवाज कर रहे मतलब कि आपकी watch में speaker और Mac ठीक से work कर रहे है QR code दिया गया है दाफ इटे आपको डाउनलोड करने के लिए जो हम पहले ही डाउनलोड कर चुके है home page पर अगर आप swipe left करोगे तो आपको मिलेंगे अलग-अलग shortcuts सबसे पहले है आज की activity, आज के steps, आज का sleep data और अभी last time आपने कौन सा workout किया था उसका data इसके लवा इसके आगे है phone का feature तो जो भी contacts आपने add कि आपकी watch में यहाँ पे show करेंगे add contacts, अगर आपको इन में से किसको भी call करना हुआ तो आपको इस पे tap करना है call करने के लिए dial pad के ज़री आप किसी भी number को बड़ी आसनी से call कर सकते हो, इस तरीके से dial pad पे जो symbols से आप उनका भी use कर सकते हो, आपको इस number पे लोंग-ट्याप करना है इस तरीके से star, hash और plus, फिर ए recent call मतलब कि आपकी call history तो यहाँ पे आपके show करेंगे पिछले चार calls, अगर आपको इन में से किसको भी call करना हुआ तो आपको इस पे tap करना है call करने के लिए हाला कि यहाँ आप पे recent call को clear करने का option available नहीं है, इसके आगे है AIOS तो आपके phone में अगर Google Assistant या Siri है तो इसका यूज़ाप करपाऊगे अपनी वाच में आपको tap करना है How is the weather today? इसके बाद है health मतलब की heart rate measurement और SPO2 measurement तो आप tap करके अपने heart rate को और यहाँ पे tap करके अपने SPO2 को कर पाऊगे measure इसके आगे है weather info तो अभी खिलाल कितना weather है और आज का maximum minimum और आने वाले अगले 6 दिन का maximum minimum वेदर यहाँ पे show करेगा इसके आगे है shutter button तो इसके लिए सबसे पहले आपको app को open करना पड़ेगा मतलब कि अगर आप app को open नहीं करोगे तो आपके phone में camera open नहीं होगा आप देख पाऊगे अब अगर मैं tap करूँगा तो मेरे phone में camera open होगा नहीं तो जैसे अगर आपको इस feature को जिस करना हुआ तो सबसे लिए आपको app को open करना पड़ेगा दाफिट को open करिए उसके बाद ही जो feature यह काम करेगा और फिर आप preset या शेक करके अपने phone में capture कर पाऊगे photo इसके आगे है music player तो आप tap कीजिए play पे play करने के लिए अगर music play नहीं हुआ तो आपको अपने phone में music player को open करना है music को play करना है इसके बाद music play होगा volume को आप यहां से adjust कर सकते हो previous next जो music play हो रहा है आपकी watch में अगर आप चाहते है music play हो मेरे phone में तो आपको जना है अपने phone के bt settings में bp long tap कीजिए और यहां भी होगा firebolt 100 gear के आकन पर tap कीजिए और जो audio का toggle है आपको इससे off करना है इसके बाद अगर मैं music को play करूँगा तो play होगा मेरे phone में मतलब कि अगर आप इससे on रखोगे audio को तो आप अगर कोई भी media play करोगी आपके phone में फिर चाहे कोई भी music हो वीडियो हो या YouTube हो तो उसका sound play होगा आपकी watch में अगर आप चाहते हो आप कोई भी media play करो आपके phone में तो उसका sound हमेशा phone में ही play हो तो आपको इससे off रखना है इसके आगे है breathing workout तो आपको करना start जैसे circle छोटा होता है बड़ा होता उससे आपको सास लेनी है छोड़नी है inhale मतलब सास लेनी है और exhale मतलब सास छोड़नी है ऐसा करने आपको 8 बार stop करने के लिए बैग जाईए अब बात करते है main menu की तो आपको उससे access करने के लिए करना है home page पे swipe right हम यहाँ पे सभी चुचों को देख चुके हैं जैसे की phone, AIOS, heart rate, SPO2, weather, shutter, player, breathe जो बाकी है वो है training और game game की बात करेंगे तो आपको मिलते हैं दो games young bird और 2048 और यह है training mode मतलब की workout mode तो यहाँ पे आपको बिलेंगे 20 workout mode हाला कि आपके पास options है 120 लेकिन यहाँ पे set किये गए है केवल 20 workout mode अगर आपको इसमें किसी भी workout को add करना हुआ तो आपको नीचे जाना है तो उपर में आपको show करेंगे जो मैंने तीन add किये थे volleyball, cricket और bowling अब आप जितने ही हाँ पे नए add करोगे उतने नीचे से पुराने remote जाएंगे अगर आपको इन में से किसको भी start करना हुआ तो आपको उस पे tap करना है start करने के लिए इस तरीके से तो यहाँ पे showगा आपका data जैसे की kilo calorie energy, आपका heart rate और इस workout को कितना time हुआ है अगर आप swipe करोगे left में तो यहाँ पे आपका real time heart rate data और ऐसे swipe करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा इसे post करने का option, resume करने का option और इसे end करने का option अगर आप चाहाते हो आपका workout data save हो आपके app में तो आपको minimum एक minute के लिए workout करना है, दोस्तो तो यह था fire world ninja talk का full setup guide, अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पुछ सकते हो, आप मुझे instagram पे या फिर twitter पे भी message कर सकते हो, इस video को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो